परिचय। जब भी हम किसी वस्तु को गति प्रदान करते हैं, जैसे अपनी पेंसिल का प्रयोग लिखने में करते हैं या फिर हम चलते हैं तो हम बल का प्रयोग करते हैं। जरा सोचो कि कितनी बार हम अपने कागज़ को खो देंगे अगर जड़त्व इसको स्थिर नहीं रखता। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। बल को परिभाषित करना, संतुलित एवं असंतुलित बल में भेद करना, न्यूटन की गति के नियम समझना, वस्तु पर लगाए गए बल तथा उसकी गति की अवस्था में संबंध ज्ञात करना, संवेग संरक्षण को समझना। बल और उसके प्रकार। जब किसी वस्तु पर बल का प्रयोग होता है तो वह वस्तु की दिशा, गति या आकार में परिवर्तन का कारण होता है। अतः बल को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं। बल कोई भी प्रभाव होता है जो किसी वस्तु की गति, दिशा या उसके आकार में परिवर्तन करता है। बल एक सदिश राशि है। बल दो प्रकार के होते हैं, संतुलित एवं असंतुलित बल। जब किसी वस्तु पर दो बल विपरीत दिशा में लगते हैं, किंतु फिर भी वह वस्तु अपनी स्थिति परिवर्तित नहीं करती है तो उसको संतुलित बल कहते हैं। उदाहरण, किसी पिंड को एक समान बल से दोनों तरफ़ से धकेलना। असंतुलित बल वह बल है जब किसी वस्तु पर एक समान विपरीत बल नहीं लगता, किंतु फिर भी वह वस्तु की स्थिति को परिवर्तित कर देता है। उदाहरण, जब किसी पिंड को अधिक बल के साथ एक तरफ़ से धकेला जाता है। न्यूटन का गति का प्रथम नियम। पुस्तक स्वतः ही गति नहीं करेगी, वह अपनी विरामावस्था को तब परिवर्तित करेगी जब हाथ का बल उस पर लगेगा। यह गति के प्रथम नियम की व्याख्या करता है। गति का प्रथम नियम दर्शाता है कि एक वस्तु अपनी स्थिर अवस्था में बनी रहेगी तथा वह वस्तु गति की अवस्था में तब तक नहीं आएगी जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्यरत न हो।
न्यूटन के गति के प्रथम नियम के उपयोग। जब एक मोटर बस अचानक चलती है तो यात्री जड़त्व के कारण पीछे की तरफ़ झुक जाते हैं। यात्री विरामावस्था में तब भी रहने का प्रयास करते हैं जब मोटर बस गतिमान होती है। जड़त्व वस्तु का वह गुण होता है जिसके कारण वह अपनी विरामावस्था या एक समान गति में परिवर्तन का विरोध करता है। द्रव्यमान किसी वस्तु के जड़त्व की माप है। किसी वस्तु का द्रव्यमान जितना अधिक होगा, उसका जड़त्व भी उतना ही अधिक होगा। उदाहरण, जब मोटर कार अचानक से रुकती है तो चालक जड़त्व के कारण आगे की तरफ़ झुक जाता है। जड़त्व के कारण ही यात्री गतिमान अवस्था में तब भी रहने का प्रयास करते हैं जब मोटर बस रुक जाती है। न्यूटन का गति का दूसरा नियम। न्यूटन का गति का दूसरा नियम दर्शाता है कि किसी वस्तु पर लगने वाला बल उस वस्तु के द्रव्यमान तथा लगाए गए बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण के सीधे समानुपातिक होता है। F बराबर m गुणा a, जहाँ F बराबर बल, m बराबर द्रव्यमान और a बराबर त्वरण है। बल के मात्रक। बल का एसआई मात्रक न्यूटन है। न्यूटन को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं कि एक न्यूटन किसी एक किलोग्राम द्रव्यमान वाली वस्तु में एक एम बटे एस वर्ग यानी मीटर प्रति सेकंड वर्ग का त्वरण उत्पन्न करने के लिए लगाए गए बल के बराबर होता है। मात्रक बराबर के जी एम बटे एस वर्ग यानी किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड वर्ग या न्यूटन। 1000 किलोग्राम द्रव्यमान वाली वस्तु में शून्य दशमलव पाँच एम बटा एस वर्ग का त्वरण उत्पन्न करने के लिए आवश्यक बल की गणना करो। F बराबर एक हज़ार गुणा शून्य दशमलव पाँच बराबर पाँच सौ न्यूटन बटे के जी एम बटे एस वर्ग।
न्यूटन के गति के दूसरे नियम के उपयोग। क्रिकेट में खिलाड़ी गेंद को पकड़ने यानी कैच करने के साथ अपने हाथ को नीचे लाते हैं, क्योंकि इससे गेंद का त्वरण घटता जाता है तथा गेंद को रोकने के लिए बहुत कम बल लगाना पड़ता है एवं इस प्रकार खिलाड़ी के हाथों में कोई चोट नहीं लगती। संवेग। गति में द्रव्यमान को संवेग कहते हैं। P बराबर m गुणा v, जहाँ P बराबर संवेग, m बराबर वस्तु का द्रव्यमान और v बराबर वस्तु का वेग है। संवेग का एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड है। अतः द्रव्यमान तथा वेग के संयुक्त प्रभाव को संवेग कहते हैं। यह एक सदिश राशि है। किसी वस्तु के संवेग में परिवर्तन उस वस्तु पर बल की दिशा में लगने वाले असंतुलित बल के समानुपाती होता है। गति के दूसरे नियम की गणना। किसी वस्तु का संवेग में परिवर्तन उस वस्तु पर बल की दिशा में लगने वाले असंतुलित बल के समानुपाती होता है। माना कि आरंभिक संवेग P1 बराबर mu है और माना कि अंतिम संवेग P2 बराबर mv है। अतः संवेग में परिवर्तन की दर बराबर होगी m गुणा v घटा u बटे t के। बल बराबर k गुणा m v घटा u बटे t, जो कि बराबर होगा k m a के, जहाँ k एक अनुपातिकता स्थिरांक है। न्यूटन का गति का तीसरा नियम। जब एक वस्तु दूसरी वस्तु पर बल लगाती है, तब दूसरी वस्तु भी पहली वस्तु पर समान एवं विपरीत बल लगाती है। प्रत्येक क्रिया के समान एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। न्यूटन के गति के तीसरे नियम को समझने के उदाहरण।
हम चलते कैसे हैं? जब हम ज़मीन पर चलते हैं तो हमारे पैर ज़मीन को पीछे की तरफ़ धकेलते हैं तथा बदले में ज़मीन हमारे पैरों को आगे की तरफ़ धकेलती है। तोप पीछे क्यों हटती है? जब तोप से गोला छोड़ा जाता है तो एक बल गोले को आगे भेजता है एवं उसके समान बल तोप को पीछे धकेलता है, इसलिए तोप पीछे हटती है। जेट हवाई जहाज़ और रॉकेट। रॉकेट के नीचे की तरफ़ से निकलने वाली गैस की क्रिया के समान उसके विपरीत प्रतिक्रिया रॉकेट को अत्यधिक गति से आगे बढ़ाती है। नली पाइप का उदाहरण। जब फायरमैन पानी की एक तेज धारा को निर्देशित करता है, तब वह इसके पाइप को काफ़ी मजबूती से पकड़ता है, क्योंकि पानी के आगे बढ़ने की दिशा की क्रिया के कारण उसके पीछे धकेलने की प्रतिक्रिया की संभावना अधिक होती है। संवेग संरक्षण का नियम। जब दो या दो से अधिक वस्तुएँ एक दूसरे पर कार्य करती हैं और जब तक उस पर कोई बाहरी बल कार्यरत नहीं होता है, तब तक उनका कुल संवेग स्थिर रहता है। इसको ही संवेग संरक्षण का नियम कहते हैं। संवेग को ना कभी बनाया जा सकता है या और ना कभी नष्ट किया जा सकता है। ये भी संवेग संरक्षण का सिद्धांत कहलाता है। माना कि दो वस्तुएँ जिनका द्रव्यमान क्रमशः एम ए एवं एम बी है, एक दिशा में प्रारंभिक वेग यू ए एवं यू बी से गतिशील है तथा उनका अंतिम वेग क्रमशः वी ए एवं वी बी है। गेंद ए के संवेग परिवर्तन की दर एफ़ ए बी बराबर एम ए वी ए घटा यू ए बटे टी। गेंद बी के संवेग परिवर्तन की दर एफ़ बी ए बराबर एम बी वी बी घटा यू बी बटे टी। गति के तृतीय नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया के बराबर तथा विपरीत प्रतिक्रिया होती है। इस प्रकार जब दोनों वस्तुएँ टकराती हैं, तब लगने वाला बल होगा एफ़ ए बी बराबर घटा एफ़ बी ए। इसे सुलझाने पर हमें यह प्राप्त होगा। यहाँ एम ए यू ए जमा एम बी यू बी टक्कर से पहले का कुल संवेग है तथा एम ए वी ए जमा एम बी वी बी टक्कर के बाद का कुल संवेग है।
जब वस्तुओं पर कोई बाहरी बल नहीं लगता है तो दो वस्तुओं की टक्कर से पहले के संवेगों का कुल योग टक्कर के बाद उनके संवेगों के योग के बराबर होता है। संवेगों शब्द संवेग का बहुवचन है। क्या आप जानते हैं? सर इजाक न्यूटन ने जड़त्व तथा बल की अवधारणाओं के आधार पर सभी वस्तुओं की गति का वर्णन किया तथा यह पाया कि वे संरक्षण के नियमों का पालन करती हैं। जब किसी बिंदु कण पर लगने वाला कुल बल शून्य होता है, तब वह संतुलन में होता है। किसी निकाय में जब वस्तुएँ विभिन्न वेगों से गतिशील होती हैं, तब यह पता लगाना मुश्किल होता है कि कौन सी वस्तु गति में है और कौन सी वस्तु स्थिर है। इस वाक्यांश को तकनीकी रूप से दूसरे शब्दों में कहें तो भौतिकी के नियम हर जड़त्वीय आदर्श सिद्धांत में समान होते हैं, अर्थात ये गैलीलियो रूपांतरण द्वारा संबंधित सारे फ्रेमों में समान होते हैं। गुरुत्वहीन वस्तु जब पृथ्वी की चारों तरफ़ की कक्षा में नीचे गिरती है, तब न्यूटन के गति के नियम इन स्थिति में ज़्यादा प्रत्यक्ष होते हैं। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। गति का प्रथम नियम, एक वस्तु तब तक स्थिर या गतिशील रहती है जब तक कि उस पर कोई बाहरी बल कार्यरत ना हो। किसी वस्तु का द्रव्यमान उसके जड़त्व की माप है। घर्षण बल सदैव वस्तु की गति का प्रतिरोध करता है। गति का द्वितीय नियम, किसी वस्तु के संवेग परिवर्तन की दर वस्तु पर आरोपित असंतुलित बल के समानुपाती एवं बल की दिशा में होती है। बल का एसआई मात्रक किलोग्राम मीटर प्रति सेकंड वर्ग है। गति का तृतीय नियम प्रत्येक क्रिया के समान एवं विपरीत प्रतिक्रिया होती है। कुल संवेग हमेशा संरक्षित रहता है।